असलाम लेकूम वेलकम टू माई न्यू व्लॉग आज मैं आपको गुड़ वाले चावलों की रेसिपी दूँगी और चावल आपने पहले वन के जी हमने चावल नीए इनको अच्छे तहरा से साफ कर लें चावलों को और एक देजकी में दो कप पानी लेकि उसके अंदर जब पानी बॉइल होजए तो उसके अंदर आपने चावल डाल देने और तीन कनियों तक आपने चावल बॉइल करने उसके बाद एक देजगी के अंदर हमने घी डाल लेना और थोड़ी सी लाइची डाल देनी है ताकि अच्छा सा टड़का लगे और अच्छी सी खुश् कि अदर चावल डालने के फॉरन बाद या आपने साथ यू जो चाशनी बनाई थी इसको पहले से आप क्लीन करके रख ले इसको चान के रख लें और इसको एड़ कर दें सारी चाशनी एड़ कर दें उसके अंदर हमने 700 ग्राम गुड़ लिया था और वन केजी हमारे राइस थे अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और इसको पानी को आपने सूकने देना है जब इसकी चाशनी ड्राय होजे तो इसको दम पे लगा दें और चावल रेड़ी है आपके और इसके अंदर आप जो भी ड्राय फ्रूट्स डालना चाहें वो डाल सकते हैं आप अपनी मर्जी के प्लीस लाइक और सब्सक्राइब मैं चानल थैंक यू सो मच पर वाचिन मैं वीडियों